प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। हम Great Caliphs Of Islam की कॉम्प्रिहेंशन कर रहे हैं। आज हम उसमें articles के बारे में बात करेंगे। आपको पता है कि अ, एन और द तीन articles हैं। डेफिनेशन ऑफ articles, articles की तारीफ क्या है? Articles are also called adjectives because they modify the noun or pronoun. Articles को एडजेक्टिव्स भी कहते हैं क्योंकि ये नाउन या प्रोनाउन को मॉडिफाई करते हैं। There are two types of articles in English grammar. दो तरह के articles होते हैं English grammar में। वो कौन से हैं? डेफिनेट आर्टिकल, इसको द कहते हैं, और indefinite articles a and an. Definite article the, definite article जो है उसको कैसे यूज करते हैं? We use the definite article the before singular and plural, countable and uncountable nouns when the nouns are particular or specific. जब हम द को सिंगुलर और प्लूरल, काउंटेबल और अनकाउंटेबल दोनों नाउन से पहले इस्तेमाल करते हैं जब वो ख़ास हो, जैसे the cat is sitting under the table, एक ख़ास बिल्ली है जो कि मेज़ के नीचे बैठी हुई है, तो हमने इससे पहले द इस्तेमाल किया। इसी तरह यूनिक थिंग्स नेम्स, वो चीज़ें जो दुनिया में मखसूस हैं, जैसे द मून, एक ही दुनिया में चांद है तो हम द मून कहते हैं। इसी तरह द सन, तो इन दोनों से पहले भी हमने द लगाया। इसी तरह the is also used with names like oceans, seas, rivers, deserts, gulfs, forest, peninsulas and points of the globe. जैसे ख़ास नाम है समुद्रों के, दरियाओं के, सहराओं के, तो उससे पहले भी हम द यूज़ करते हैं। जैसे द इंडस रिवर, क्योंकि दरियाए सिंध एक ही है, ख़ास दरिया है, तो हमने द लगाया। इसी तरह द एटलांटिक ओशन, तो एटलांटिक ओशन से पहले भी द लगेगा। विद कंट्रीज नेम्स, कुछ आ, मुल्कों के नाम से पहले भी द इस्तेमाल होता है। जैसे if the country's name has a plural meaning we use the, जैसे the People's Republic of China, the Netherlands, तो इससे पहले आपने देखा कि हमने द यूज़ किया, जिस जैसे ये जमा की शक्ल में है the People's Republic of China, the Netherlands, और इसी तरह the United States of America, कि ये प्लूरल हैं नाउन्स कंट्रीज़ के नेम, तो हम इससे पहले द यूज़ करेंगे। लेकिन अगर एक सिंगुलर है कंट्री तो उससे पहले द यूज़ नहीं करेंगे। जैसे पाकिस्तान है तो पाकिस्तान से पहले द पाकिस्तान नहीं लगाएंगे। इसी तरह the is used with classes of people. For example the Muslims. आपको पता है कि मुसलमान वो लोग होते हैं जो अल्लाह के आगे सर झुकाते हैं, एक अल्लाह की बात मानते हैं। तो मुसलमान बनने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम अल्लाह के शुक्रगुजार हैं कि अल्लाह ने हमें मुसलमान घरानों में पैदा किया, लेकिन सही मुसलमान बनने के लिए हमें चाहिए कि हम कुरान मजीद को तर्जुमे के साथ पढ़ें और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके की पैरवी करें। अल्लामा इकबाल ने क्या खूब कहा है, ये शहादत गाह उल्फत में कदम रखना, लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना। मुसलमान है जो उसके जब तक वो अल्लाह को के बताए हुए भेजी हुई किताब को तर्जुमे से नहीं पढ़ता, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे अमल नहीं करता, वो मुसलमान सही तरह से नहीं बन सकता। तो प्यारे बच्चों, आज से अपने ऊपर लाजिम कर लें कि आपने कुरान मजीद को Urdu तर्जुमे के साथ पढ़ना है। इसी तरह द रिच, अमीर, the rich people, the poor, गरीब। आपको पता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा कि गरीब कौन होता है, तो सहाबा ने कहा कि हमारे ख्याल में तो गरीब वो होता है जिसके पास दुनिया का मालो मता नहीं होता। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरी उम्मत में मुफलिस वो है जो क़यामत वाले दिन रोज़ा, नमाज और ज़कात के साथ आएगा, लेकिन उसने किसी के बेइज्जती की होगी, गाली गलोच के ज़रिए, बुरी बात के ज़रिए, कभी किसी की इज़्ज़त पर इल्ज़ाम लगाया होगा, किसी का माल बगैर हक के खाया होगा, किसी का खून बहाया होगा, किसी को मारा पीटा होगा, तो ऐसा करने वाले को बिठा दिया जाएगा और जिस जिसकी उसने बेइज्जती या तौहीन की होगी उनसे कहा जाएगा कि आओ और इसकी नेकियां अपने पास साथ ले जाओ, और वो ऐसा करने वाले की नेकियों में से नेकियां लेगा। और इसी तरह हर हकदार अपने हक के बदले में हक मारने वाले की नेकियों में से नेकियां ले जाएगा। अगर उन हकदारों का हिसाब पूरा होने से पहले इसकी नेकियां ख़त्म हो गई तो उन हकदारों की गलतियां और गुनाह उस पर फेंक दिए जाएंगे और फिर उसे जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। तो प्यारे बच्चों, हमें नमाज, रोज़ा और ज़कात के साथ अपने हाथ, अपनी ज़ुबान को भी रोकना चाहिए कि हम किसी को कोई गलत बात कहें, किसी का कोई हक मारे। देखें कि हाँ, खुदा ना खास्ता ऐसा ना हो कि हम क़यामत वाले दिन मुफलिस लोगों में हों।
The is used with abbreviations, जहाँ पे मुखफ़्फ़ यूज़ किया जाता है वहाँ भी द लगाया जाता है, जैसे the USA, the UNO, United States of America का मुखफ़्फ़ यूएसए है, यूनाइटेड नेशंस का जो है ऑर्गेनाइजेशन का मुखफ़्फ़ यूएनओ है, तो उससे पहले भी द लगाया जाता है। अब हम बात करते हैं इंडेफिनेट articles की, a and an. A is used with the countable nouns that start with the consonant and जैसे कैट कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हो रही है तो हम अ कैट कहेंगे, डॉग अ डॉग कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हो रहा है, अ टेबल। और an is used with the word that starts with the vowel sound, जैसे an orange, an apple, an umbrella, an egg और एन इंक पॉट। तो आपने देखा कि ये पांच वॉवल्स हैं, ए ई आई ओ यू, तो इन सबसे पहले जो है एन आर्टिकल आता है और जितने बाकी कॉन्सोनेंट्स हैं उनसे पहले ए आता है। अब ये है कि हम आपकी बुक में जो एक्सरसाइज दी हुई है वो करते हैं, उम्मीद है आप इसको कर लेंगे। Dash man who wrote this book is famous, वो आदमी जिसने ये किताब लिखी वो मशहूर है। कौन सा आदमी? खास आदमी जिसने ये किताब लिखी है, तो यहाँ पे आएगा the man. The man who wrote this book is famous. Very good. अगली, अ, अगला जुमला है there is dash bag on the table. Bag किससे शुरू हो रहा है? कॉन्सोनेंट से। एक कॉमन बैग है तो हम इसके आगे पहले लगाएंगे a. There is a bag on the table. फिर आगे है she has dash old watch, उसके पास एक पुरानी घड़ी है। ओल्ड ओ से शुरू हो रहा है, ओ क्या है? एक वॉवल, तो यहाँ पे क्या आएगा? एन। वेरी गुड, आपने बिल्कुल सही समझा। नेक्स्ट है he is drinking dash glass of milk. Glass किससे स्टार्ट हो रहा है? कॉन्सोनेंट से, तो यहाँ पे क्या आएगा? अ ग्लास ऑफ मिल्क। ठीक है, आगे है Kulsoom is dash pilot. Kulsoom जो है वो एक पायलट है, तो यहाँ पे आएगा अ पायलट, क्योंकि पायलट जो है वो पी से स्टार्ट हो रहा है। There is dash airport in my city, मेरे शहर में एक एयरपोर्ट है, तो एयरपोर्ट जो है वो वॉवल से स्टार्ट हो रहा है, तो यहाँ पे एन आएगा। Do you know where I left dash car keys. अब यहाँ पे ख़ास, अ, कार है जो कि एक बंदे की है, वो अपनी चाबियां ढूंढ रहा है, तो the car keys आएगा, ये ख़ास कार की चाबियां। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद है आपको सबक पसंद आएगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।